Hallelujah, thank you jesus. परमेश्वर के धन्यवाद। फिर एक बार आज परमेश्वर के सन्निधि में एक साथ मिलके आने के लिए परमेश्वर एक अच्छा अवसर खोल के दिया, इसलिए मैं परमेश्वर को धन्यवाद करता हूँ। अ, पिछले, पिछले दिनों से हम लोग स्टडी करके आ रहे हैं, पढ़ते आ रहे हैं कलीसिया के बारे में, कलीसिया के सदस्यों के विभिन्न नामों के बारे में हम लोग देख के आ रहे थे। तो मैंने पिछले हफ्तों में आप, अ, आप सबको मैंने याद किया था कलीसिया की जो सदस्य है उनकी नामीकरण के बारे में, naming of the members of the church. तो पहली नाम के हिसाब से मैंने बोला था विश्वासियों, जो परमेश्वर को यीशु मसीह के तौर पर विश्वास करके, ग्रहण करके अंगीकार किए हैं और विश्वास के सहारा जी रहे हैं, उनको विश्वासी के नाम से बुलाया गया है। दूसरी वाली अनुभव में हम लोग देख सके हैं कि दूसरी जो नामीकरण की शब्द है वो चेले हैं, डिसाइपल, जो यीशु मसीह के व्यवस्था के हिसाब से यीशु की अनुगमन करते हैं और दूसरों को भी यीशु मसीह के अनुगमन करवाने के लिए सिखाते हैं, पढ़वाते हैं, नहीं तो बढ़ाते हैं, उनको चेले के हिसाब से नामीकरण कलीसिया में दिया गया है। तीसरी वाली प्रयोग हमने देखा है जो है वो है संत, सेंट, नहीं तो पवित्र जन, पवित्र व्यक्ति, पवित्र लोग, पवित्र झुंड। इस प्रकार की शब्द को कलीसियाओं की सदस्यों को नामीकरण के हिसाब से दिया गया। तो कल हम लोग पवित्र लोगों के बारे में कुछ चीज़ें हमने देखे, आज भी उसी चीज़ों में थोड़े आगे की ओर जाएँगे। फिर एक बार मैं याद दिलाना चाहता हूँ, जो पवित्र लोग हैं वो लोग कौन हैं? यीशु मसीह के लहू के द्वारा खरीदे गए, यीशु मसीह के द्वारा मुक्ति के रास्ते पे पाए गए, पहुँचे गए, नहीं तो परमेश्वर के लिए वेट करके भरो के, भरोसे के साथ, विश्वास के साथ जीवन को चलाने वाले लोगों को पवित्र के हिसाब से बाइबल कहती है। इसलिए हम कल देख रहे थे पवित्र लोगों को परमेश्वर लेने के लिए आ रहे हैं। पवित्र लोगों के बारे में कल हम लोग बहुत कुछ हम लोग देखे थे। पवित्र लोगों को परमेश्वर एक पवित्र काम के लिए, एक पवित्र उद्देश्य के लिए परमेश्वर अलग करके रखे हैं। इसलिए मैंने कल बोल रहा था कि पवित्र लोगों की मौत भी हो जाए तो भी डरने की कोई बात नहीं, उनको परमेश्वर क्या करेंगे, आखिरी दिनों में परमेश्वर क्या करेंगे, पुनरुत्थान दिलवाएँगे। इसीलिए मैं जिस परमेश्वर की सेवा आराधना करता हूँ वो परमेश्वर दूसरे परमेश्वरों से भिन्न है बोलने के लिए ये एक अर्थ, ये एक सुझाव है। दूसरी वाली अनुभव में मैंने बोला था, अ, पवित्र लोगों के विरुद्ध में बहुत प्रकार की सताव, बहुत प्रकार की अनिष्टताएं, बहुत प्रकार की, अ, कष्ट तकलीफें आ सकती है, मगर उन सब परिस्थितियों में परमेश्वर उनको क्या कर सकते हैं, बचा सकते हैं। तीसरी वाली अनुभव में मैंने बोला था कि हमारा जो पुराना जीवन को हमें भूलना नहीं चाहिए, वो हमारा गवाही बन के पेश करना चाहिए, ताकि बहुत सारे लोगों को उस गहा-, गवाही बोलकर परमेश्वर के रास्ते में लाने की एक अवसर के हिसाब से हमें क्या करना चाहिए, हमारे गवाही को, हमारा पुराना जीवन को पवित्र लोग क्या करना चाहिए, गवाही के हिसाब से पेश करना जरूरी है। चौथी वाली मैंने बोला था, अ, जो, अ, पवित्र लोगों को क्या करना चाहिए, धीरज के साथ, धीरज के साथ अपना जीवन को क्या करना चाहिए, चलवाना चाहिए। मैच्योर बनकर, हेल्दी बनकर, फिर विश्वास में रो-, दिन भर, दिन प्रतिदिन दिन क्या करना चाहिए, बढ़ोतरी पाना जरूरी है। आज देखेंगे पहली कुरिन्थियों का किताब सातवीं अध्याय चौदहवीं वचन, the book of first Corinthians chapter seven verse fourteen fifteen, चौदह पंद्रह। Thank you jesus. यहाँ पे लिखा गया अनुभव में देख सकते हैं पवित्र लोगों की जीवन में जो विवाह, शादी की रिश्ते कैसी होनी चाहिए, उस चीज के बारे में यहाँ पे बताया गया है। इसलिए इधर बताने वाले अनुभव में देख सकते हैं कि एक परिवार के पति और पत्नी, उनमें से किसी एक यीशु मसीह को ग्रहण किया और कलीसिया का मेंबर बन गया, कलीसिया का सदस्य बन गया, पवित्र लोग बन गया, मगर उनके जो भाग्यस्वामी हैं, नहीं तो उनके जो, जो स्वामी, नहीं तो स्त्री, जो किसी एक, कोई एक तो परमेश्वर को विश्वास कर रहा है, एक नहीं, तो वो फैमिली का परिस्थिति कैसा होगा? हेलो, एक विश्वासी एक अविश्वासी, दोनों अविश्वासी एक जमाने में थे, मगर एक व्यक्ति यीशु मसीह को विश्वास करके ग्रहण करके कलीसिया में योगदान पाके परमेश्वर के वचन के हिसाब से पवित्र लोग बन गया, पवित्र झुंड बन गया। झुंड बनने पर उसका परिवार के जो सदस्य, उसके बच्चे, उनका क्या होगा? ये एक कौन, एक, एक, एक चिंता जा-, चिंता करने वाली एक विषय है, क्योंकि कुरिन्थिया की कलीसिया में ये थी, किसी लोगों की स्वामी विश्वासी नहीं थे, स्त्री विश्वासी थी, बच्चे विश्वासी नहीं है, स्त्री विश्वासी है, तो वो फैमिली के अंदर बहुत सारे कॉन्फ्लिक्ट रहेंगे। तो बहुत सारे लोग बोलते हैं कि ऐसा, ऐसा हिस्सा में क्या करना चाहिए, बहुत मुश्किल से जी, जीवन को काटना पड़ेगा। तो यहाँ पे, यहाँ पे पौलुस बताने वाले अनुभव को देख सकते हैं, उसकी चौदहवें वचन में हाँ, किसके कारण पवित्र ठहरता है? कैसे पवित्र ठहर सकता है? अरे पति ने तो यीशु मसीह को ग्रहण किया नहीं, पति तो कलीसिया आता ही नहीं, पलिसिया, प, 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 पति तो क्या नहीं, बपतिस्मा लिया नहीं, प, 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 पति तो पवित्र आत्मा में पूर्ण नहीं हुआ, फिर उसे कैसे डिक्लेयर कर सकते हैं कि वो पवित्र है? और नीचे देखने पर लिखा गया उनके बच्चे भी पवित्र हैं बोलकर बताया गया है। तो ये चीज को पकड़कर बहुत सारे कलीसियाओं की विश्वास क्या है जानते हो ना, एक आदमी विश्वास करने से पूरा परिवार बच जाएगा, ऐसा एक विश्वास है। पौलुस उस चीज के बारे में नहीं बोल रहे, पौलुस वहां बता रहे क्या जानते हो ना, एक व्यक्ति परिवार के एक सदस्य परमेश्वर को जानने के कारण दो, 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 दो वश है, दो डायरेक्शन है। एक तो वो फैमिली पूरा पाप में जा सकता है, दूसरा तो एक, एक रीति से वो फैमिली पूरा परमेश्वर के निकट आ सकता है। ये दोनों में कुछ ना कुछ एक हो सकता है। इधर जो, जो यीशु को विश्वास किया वो, अगर स्त्री विश्वास किया, हो सकता है उसका वो विश्वास करने का प्रोफाइल बाकी बच्चों को, स्वामी को भी परमेश्वर के निकट विश्वास योग्य करने के हिसाब से ला सकता है। वो एक साइड है। दूसरी एक साइड क्या है जानते हैं ना, यही विश्व, यही विश्वास के द्वारा रहने पर इसको सताव आ सकती है, उस सताव के द्वारा ये जो विश्वास की हुई औरत वो पाप में भी गिर सकती है। ये दोनों कॉन्फ्लिक्ट है। तो पौलुस उनको गे-, वो इ-, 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 ऐसे लोगों को बताने की जा-, अ, हिस्सा क्या दे रहे जानते हो ना, कि तुम ना गिरने के लिए, तुम उनके साथ ना गिरने के लिए तुम्हें क्या करना चाहिए, पवित्रता के साथ, पवित्र कलीसिया के साथ योगदान पाके वचन की गहराई में बढ़ोतरी पाना जरूरी है। अगर वचन की गहराई में हम बढ़ोतरी पाएंगे तो पारिवारिक समस्या है, नहीं तो पारिवारिक सव-, क-, प-, पारिवारिक पर्सिक्यूशन, नहीं तो पारिवारिक जो क्या बोलते हैं, अ, क्लेश, वो उस व्यक्ति को फिर से पुराने जिंदगी में नहीं ले जा सकता। हेलो, इसीलिए वहां पे बताया गया है हमें क्या करना चाहिए, परमेश्वर के ऊपर आधारित होना चाहिए, आत्मिक लोगों के साथ आधारित होना चाहिए, कलीसिया के साथ आधारित होना जरूरी बनता है। क्यों? ताकि वो पाप में ना गिरे, ताकि उसके अंदर सताव आने पर, पारिवारिक सताव आने पर वो सताव उसको ना गिरा दे। हेलो, ये संडे स्कूल की ओरिजिनेशन कहां पे हुई? पीवाईपीए की ओरिजिनेशन कहां पे हुई?
संडे स्कूल पीवाईपी मतलब penticostal यूथ एसोसिएशन, वो सब क्यों आई? ताकि जो कलीसिया में जिनकी माँ या पापा विश्वासी नहीं थे उन बच्चों को पढ़ाने के लिए संडे स्कूल आ गया। और जो बुजुर्ग बच्चे लोग थे, बड़े लोग जो थे, उनके लिए यूथ, यूथ, यूथ रिट्रीट, नहीं तो सिंगल यूथ, नहीं तो परिवार में एक सदस्य, उनके लिए सेपरेट क्लासेस आरंभ कर दिया गया। ये कब? स्पर्जन के जमाने में, परमेश्वर के दास स्पर्जन, उनके सेवकाई के टाइम में ये डोमिनेंसी बहुत है, क्योंकि कलीसिया में ऐसी थी, एक आदमी विश्वासी बाकी कोई विश्वासी नहीं। तो ऐसे लोगों को आत्मिक तौर पर बढ़ोतरी देने के लिए ये लोग क्या कर रहे थे, सेपरेट टाइम निकालकर, कलीसिया अलग समय निकालकर उनके लिए प्रार्थना, उनके लिए विनतियां, उनके लिए उपवास, उनको वचन बोलकर बढ़ोतरी देना, उनको आत्मिक रीति से प्रोत्साहन देके उनको क्या करना, उन पारिवारिक सतावों में से उनको बचाने की कोशिश करवाना। कितने कितने हिस्सों में तो, अ, क्या बोलते हैं, डिवोर्स भी अप्लाई करिए किया जाता था, क्योंकि स्त्री विश्वासी है, स्वामी विश्वासी नहीं है। इतना ज्यादा सताव होने पर ये पा-, प्रार्थना आराधना जाने छोड़ी, छोड़ती ही नहीं है। तो ये स्वामी क्या करने छोड़ लगता है, डिवोर्स देने की कोशिश करता है। तो वैसे प्रोसेस में कलीसिया उनको क्या करता था, समझाता था। आजकल के जमाने में ऐसा कुछ होता है क्या? कौन किसका गया, भाड़ में गया। ये कलीसिया का ये, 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 ये प्रोफाइल थोड़ा देखो। ये लोग क्या करते थे, सब अपने आत्मिक जर्नी में, सब अपनी आत्मिक जीवन की चर्या में, सब रीति से कलीसिया क्या करता था, सपोर्ट करता था। स-, कलीसिया क्या करता था, एंकरेज करवाता था। कलीसिया उनको भी क्या करा, बढ़ाने की कोशिश कर रहा था। इसीलिए यहाँ पे बताया गया अनुभव में देख सकते हैं, ये पौलुस कह रहे हैं कि अगर कोई यीशु मसीह में ग्रहण करने के बाद उनका परिवार ग्रहण नहीं किया, तो पौलुस उनको क्या भविष्यवाणी के हिसाब से बोल रहा है, क्या जानते हो ना, तुम डरने की कोई बात नहीं, सताव होने से भी तुम चिंता मत करो, तुम्हारा परिवार, तुम्हारा बच्चा भी क्या करेगा, परमेश्वर के निकट आ सकता है। There are chances. क्यों? क्योंकि उस, उनके पीछे पवित्र लोगों की झुंड उनको क्या कर रही है, प्रोत्साहन दे रही है। हाँ या ना? अभी क्रिकेट के स्टेडियम में देखो, होंगे 5 लाख लोग, लोग ऑडियंस, मगर वहां पे खेलने वाले लोग कितने लोग रहेंगे, 12 12 24 लोग खेलते रहेंगे। अरे 24 लोगों को 5 लाख लोग कंट्रोल कर रहे हैं, हाँ या ना? सोचो उन 5 लाखों के बीच में 2 लंगड़े भी हैं, सोचो क्रिकेट देखने के लिए आए और उनका टीम जीत रहा है, ये लंगड़े क्या बोलेंगे, मेरा टीम जीत गया। कैसा इनका टीम जीत गया, ये खेले क्या? वो लोग नहीं खेले, मगर वो जिनके साथ खेले उनके साथ मिले, उनको एंकरेज किए।
उनको प्रोत्साहन दिए, उनको क्या किए, उस हिस्से में खेलने की सामर्थ्य दिलवाए। उस कारण से वो लोग उनका टीम का सदस्य बन गए। वैसा ही हमारा भी कलीसिया के लोग, कलीसिया के संत आपस में क्या करना चाहिए? एंकरेजिंग होना चाहिए। हेलो, अभी बहुत सारे लोगों का सवाल है, एक परिवार में स्वामी, स्त्री और बच्चे हैं। स्त्री यीशु मसीह को ग्रहण किया, विश्वास किया, बपतिस्मा लेना है, तो बहुत सारे लोग बोलते हैं जाके अपना पति को पूछ के आओ, बच्चों को पूछ के आओ, बपतिस्मा लेना है कि नहीं है। कि सुना है क्या ऐसा है कॉन्सेप्ट? तो ऐसे जरिए में क्या करना चाहिए, पति को जाके पूछ के आना चाहिए क्या? अगर पति बोलेगा मत लो, तो वो किसके विरुद्ध? परमेश्वर के वचन के विरुद्ध आ जाती है। तो फैमिली को पूछने की जरूरत है ही नहीं, क्योंकि जो उद्धारी का जो रास्ता है, उद्धारी का जो प्रोसेस है, वो इंडिविजुअल है, ग्रुप नहीं। मैं बपतिस्मा पाया तो मेरा बच्चा बपतिस्मा नहीं पा पाएगा। हेलो, वो इंडिविजुअल चॉइस है, इसलिए किसी की पूछने की जरूरत है ही नहीं। बिना पूछे ही क्या करना चाहिए? तुम्हें अगर विश्वास है, तुम्हें अगर सच्चाई मालूम पड़ गया तो तुम बपतिस्मा ले सकते हो, मगर बपतिस्मा देने से पहले, बपतिस्मा लेने के बाद, नहीं तो ये बपतिस्मा पाकर जो घर में जाएगी वहां की जो, जो सताव है उस चीज के बारे में उसको क्या करना चाहिए, बता के रखना चाहिए। उसको एक स्टडी दिखा के रखना चाहिए कि तू बपतिस्मा लेने के बाद, तू पवित्र आदमी बनने के बाद तू घर जाएगी, तेरे को पीटेंगे, तेरे स्वामी तेरे को पीटेगा, तू कहाँ चली गई थी, क्या तू प्रार्थना प्रार्थना लगा के रखी है, क्या ये कर रहे, घर का काम कौन देखेगा, बच्चों को कौन देखेगा, कौन संभालेगा। इस तरीके से क्या करे, सताव दे सकता है कौन, स्वामी। इसीलिए कलीसिया क्या करना चाहिए, ऐसे लोगों को पहले से ही क्या करना चाहिए, प्रस्तुत करना चाहिए। इसीलिए पौलुस यहां पे बता रहे हैं, आत्मिक लोग, आत्मिक कलीसिया के सदस्य क्या करना चाहिए, पवित्र लोगों को पवित्रता में बढ़ाने की कोशिश करना चाहिए। वो इंडिविजुअली परमेश्वर को जानने पर भी वो पूरी तरीके से फैमिली को परमेश्वर के निकट लाने के हिसाब से क्या करना है, एंकरेज करके छोड़ना है। एक, एक गेम में जैसा एक कोच का रोल है, कोच का रोल देखा है ना, कोच का क्या काम है, एंकरेजिंग। उनको क्या करना, उनको जो गेम में, गेम के बाहर कोच का हिस्सा होता है, गेम के अंदर कोच का काम कुछ नहीं रहता।
हाँ या ना? गेम के अंदर कोच का कुछ काम नहीं रहता। कभी भी वो कोच गेम के अंदर कभी नहीं जाएगा, कभी उसको जाने की अनुमति है ही नहीं। मगर गेम के बाहर ये क्या करता है, गेम खेलने के लिए इनको सिखाता है। हेलो, तो ऐसे परिवारों को जो कि जो परिवार में कोई एक परमेश्वर को विश्वास किया, उनको क्या करना चाहिए? उन, उन, उनको वो जो गेम में हासिल करने जा रहे हैं उनसे पहले कलीसिया उनको क्या करना, प्रिपेयर करना चाहिए, सेट करके रखना चाहिए। इस वचन को निकाल के ही बहुत सारे कलीसिया के लोग बोलते हैं बपतिस्मा की जरूरत नहीं है क्योंकि उसके मम्मी ने बपतिस्मा ले लिया है, इसके भी ये भी आशीष पा गया, ऐसे बोलते हैं। वो नहीं है करेक्ट, वो है ही नहीं उसका सिस्टम। हालेलुया। और उसकी फिर एक बार उसकी चौथी और पंद्रहवां वचन, पंद्रहवां वचन पढ़ते हैं। पवित्र ठहरता है। हाँ, फिर देखा ना, पवित्र ठहरती है। क्यों? क्योंकि प्रोत्साहन देने वाली एक झुंड बाहर है, कोचिंग देने वाली एक झुंड तैयार है। इसीलिए वो फैमिली क्या कर सकती है, अधिक तौर परमेश्वर के निकट आने की, कलीसिया के साथ योगदान पाने के लिए, उद्धारी के रास्ते में आने के लिए वो लोग अपना जीवन को क्या कर सकते हैं, बदलाने की, इन्फ्लुएंस करवा सकते हैं। वैसी कलीसिया थी। अब उसके पंद्रहवां वचन, वो दूसरा एक फेज है, पंद्रहवां वचन देखा ना, अगर हस्बैंड विश्वास नहीं करता, वो अलग होना चाहता है, हम नहीं कर सकते, हम अलग नहीं हो सकते। वो अगर अलग होना चाहता क्योंकि वो अविश्वासी है, वो परमेश्वर के वचन के हिता हिसाब नहीं है। हम डिवोर्स नहीं दे सकते, वो डिवोर्स दे सकता है। समझ रहे हो? विश्वासी डिवोर्स नहीं दे सकता, अविश्वासी डिवोर्स दे सकता है, वो पौलुस बता रहा है। हेलो, इसीलिए बहुत सारे कलीसिया के लोग विश्वास क्या करते हैं, हाँ अगर एक आदमी डिवोर्स दे दिया, कौन जो अविश्वासी डिवोर्स दिया फिर से शादी कर सकते हैं। नहीं, वो गलत है। बाइबल के हिसाब से जब तक एक व्यक्ति का पुरुष जिंदा है तब तक वो उसके साथ क्या है, बंधा पड़ा है। क्योंकि ये अमेरिकन church सब यही चीज को पकड़ते हैं। हाँ, वो डिवोर्स करके चले गया, वो छोड़ के चले गया, नो प्रॉब्लम, दूसरे को शादी कर लो, वो जिंदा जिंदा। तो परमेश्वर के अधिकार के हिसाब में इसको कितने पतियां, दो दो पतियां, नहीं तो तीन तीन पतियां, जितना छोड़ा कितना मालूम नहीं। बहुत सारे कलीसिया में ये, ये ट्रेंड है, ये ट्रेंड ही बन गया है।
हेलो, परमेश्वर क्या है? ऑर्डर के परमेश्वर हैं। परमेश्वर जीवते जीवते किसी और के साथ हम संबंध नहीं सकते, उसको क्या बुलाते हैं? व्यभिचारी बुलाते हैं, अडल्टर। इसलिए ये ट्रेंडी चीजें कलीसिया के अंदर घुसकर कलीसिया को क्या कर रहे हैं? अडल्टर्स बना रहे हैं, व्यभिचारी कलीसिया बना रहे हैं। अरे हम पवित्र लोग हैं। इसलिए उसका पंद्रहवां वचन में बताया गया क्या है, फिर एक बार पढ़ते हैं। अगर तुम, हाँ, परंतु, हाँ, विश्वास नहीं रखता, हाँ, होने दो, नेक्स्ट, हाँ हाँ, उसके बाद परमेश्वर ने हमें क्या काय के लिए बुलाया है? मेल मिलाप के लिए। उसके बाद बस बस बस, मेल मिलाप भी लिखा है हिंदी में, मेल मिलाप है। इंग्लिश में क्या जानते हैं ना, God has called you for peace. शांति के माहौल के लिए परमेश्वर तुझे बुलाया है। हम कलीसिया के, हमें परमेश्वर पवित्र लोग क्यों बनाए? ताकि हमें पीस बनाना है। जहां युद्ध चलता है हमारी मौजूदगी क्या करना चाहिए? पीस लाना चाहिए। जिस फैमिली में कॉन्फ्लिक्ट चलता है उस फैमिली में पवित्र लोगों का म-, सौभाग्यता क्या करना चाहिए? शांति लाना चाहिए, शांति का माहौल लाना चाहिए। वैसी तरीके से कलीसिया क्या करना चाहिए? कलीसिया की सदस्यों को सिखवाने की जरूरत है। इसीलिए यीशु ने क्या कहा? शांति तुम्हारे बीच, पीस बी अनटू यू, मैं तुम्हें शांति देकर जा रहा हूं। क्यों? वो परमेश्वर का निशानी है। जहां शांति नहीं है वहां पे शांति लाने की कोशिश पवित्र लोगों के हिसाब से होना चाहिए। इसीलिए हमें कोई थप्पड़ मारता है हम रिटर्न मारते नहीं। क्यों? हम शांति के रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, representatives of peace, we show peace. वो थप्पड़ मारता है, हम रिटर्न नहीं मारते हैं, हम चुपचाप निकल जाते हैं, नहीं तो दूसरा थप्पड़ भी खा लेते हैं, नहीं चुपचाप निकल जाते हैं। इसलिए बाइबल कहता है अगर कोई एक गाल पे मारे तुम्हारा दूसरा गाल दिखाओ, दूसरा गाल पे भी मारे तो क्या तीसरा क्या करना चाहिए? उल्टा उसको मार दो। कुछ बोले नहीं, उल्टा उसको मार दो। यह है बहुत सारे सोच, लोगों की सोच विचार। ऐसा नहीं है अगर एक गाल पे मारा दूसरा पे दूसरा दिखाओ, दूसरा पे भी मारा, तीसरे पर निकल जाओ, वो है शांति। और उधर रुकने की जरूरत है ही नहीं। अगर उधर रुकोगे वो तुमको पीट के मार देगा और तुम मर गया परमेश्वर का, मैं तो परमेश्वर के लिए मर गया बोलने से कुछ फायदा नहीं। हेलो, हमें शांति की माहौल रखनी चाहिए। पवित्र लोगों का निशानी शांति, क्योंकि हमारा परमेश्वर द प्रिंस ऑफ पीस।
हेलो, इसीलिए इधर बताए गए अनुभव में देख सकते हैं कि कोई भी फैमिली को अगर कोई सिंगल से परमेश्वर के निकट आया है, कलीसिया का वो क्या बनता है, फर्ज बनता है उनको कोचिंग करना, आत्मिक तौर पर बढ़ाओ, बढ़ोतरी देना, उनको ज-, जरूरतमंद वाली क्या करना, गाइडेंस दिलाना। एक केरला में हुआ एक घटना है, अ, हमारे गांव के निकट, क्या बोलते हैं, एक, एक पंडित के फैमिली, पंडित जी के फैमिली, उनके दो लड़कियां, उनके माँ, पंडित जी तो परमेश्वर को विश्वास नहीं, उनकी माँ और दो बेटियां परमेश्वर को विश्वास किए। पहली वो एरिया का पहला कलीसिया है, वो एरिया में नया कलीसिया शुरू हुआ, पूरा ब्राह्मण पंडितों का एरिया है। एक माँ और उनकी दो बेटियां यीशु मसीह को ग्रहण किए, कलीसिया जाना शुरू किए। उनकी बेटियों को कुछ तकलीफ थी, उसके कारण वो लोग कलीसिया में आए। pastor जी और विश्वासी लोग प्रार्थना किए, चंगाई मिल गया। तुरंत उसी दिन वो लोग परमेश्वर को ग्रहण किए, ग्रहण करके बपतिस्मा लेके घर वापस गए ही नहीं। पति को पता चल गया ये लोग क्या कर दिए, बपतिस्मा ले लिए, यीशु मसीह को ग्रहण कर लिए, ये लोग और मिले यीशु प-, घर में, और ये लोग पूजा वेदी कुछ नहीं करेंगे। तो पति ने क्या कहा जानते हो ना, घर के सामने एक लक्ष्मण रेखा डाल दिया, बोला अगर तू जो विश्वास करने वाला यीशु मसीह को छोड़कर उसके साथ मैं कोई रिश्ता नहीं रखूंगा बोल के आना चाहते हो तो तुम घर के अंदर आ सकते हो, तो मैं तुम्हें शुद्धिकरण करके घर के अंदर रख सकता हूं और तुम कभी भी यीशु मसीह का नाम या विश्वास के बारे में कुछ भी नहीं बोलोगे। अब बोलो ये तीनों ल-, ये तीनों औरतें क्या कर सकते हैं? घर के बाहर दस मिनट बैठे और परमेश्वर के निकट प्रार्थना किए, परमेश्वर सब कुछ हमारा हाथ छोड़ गया। और ये लोग अपने पति से, अपने पापा से, लड़की लोग अपने पापा से बोले और जो स्त्री उनके पास हस्बैंड से बोले कि मुझे यीशु ही चाहिए, मैं यीशु के लिए अपना जीवन दे चुका हूँ, मैं यीशु के लिए अपना सब कुछ दे चुका हूँ, मेरे को घर भी नहीं मिला, कुछ संपत्ति भी नहीं मिली, कोई परवाह नहीं, मैं उस चीज़ में क्या नहीं करूँगा, डर नहीं, भयभीत नहीं हूँगा। चला ये हमारा आखिरी मुलाकात है, परमेश्वर तुम्हें आशीष करे बोलकर वो तीनों क्या किए जानते हो ना, उस घर से निकल आए। जाने के लिए कहीं जगह नहीं, कहां जाएंगे बोलो? तीन औरतें वापस कहां आए? कलीसिया को आए। हेलो, वापस कलीसिया को आए। फिर pastor जी ने क्या किया, उनको एक घर से अरेंज करके दो तीन दिन के लिए तो वो लोग कलीसिया में, church में ही रुके। उसके बाद उनके लिए क्या किए, एक घर तैयार करके, घर सेपरेट के उनके लिए लिया, लेकर उनको कलीसिया की ओर से उनको क्या करा, सपोर्ट कर दिया गया। दोनों बच्चियों को, दोनों लड़कियों को अच्छी तरीके से पढ़ाने के हिसाब से कलीसिया क्या की, सहायता की। और शादी के विषय में भी कलीसिया क्या किया, सपोर्ट किया। देखो वो है fellowship, वो है कोचिंग।
तो वो दोनों बच्चों को अगर बुला के पूछोगे तुम्हारी जीवन की सबसे आशीषमंद चीज़ क्या है बोलने से वो लोग क्या बोलेंगे जानते ना? जो परिवार हमें छोड़ दिया वो परिवार में मिलने वाला जो प्रेम, हमदर्दी, दया, जो करुणा थी वो हमें कलीसिया के अंदर से मिला। हम कलीसिया में पले बढ़े, हमें कलीसिया की प-, क्या प-, पारंपरिकता मिली, हमें कलीसिया की पितृता मिली, हमें कलीसिया की माता की प्रेम मिली, लालन पोषण सब कुछ मिली। इसलिए हमें कलीसिया ही क्या किया है, बढ़ोतरी लेके आया है। अभी वो दोनों लड़कियों को अच्छे शादी के रिश्ता हो गया, वो लोग अच्छी तरीके से परमेश्वर में सेटल्ड हो गए। तो मेरे बोलने का मतलब क्या है, देखो फैमिली कैसे केयर करने वाले कलीसिया हैं, यह है पवित्र लोगों की निशानी। इसीलिए ना प्रेरितों का किताब में देख सकते हैं विधवाओं को, नहीं तो कलीसिया में जो कामकाज नहीं कर पाते थे उनको क्या कलीसिया क्या करती थी, सपोर्ट करती थी, सहायता दिलाती थी। देखिए ना आज का हमारा ये पवित्र झुंड के लोग क्या कर रहे हैं, अपने मर्जी के मालिक, अपने खुद की चिंतक। ऐसा नहीं है। परमेश्वर के झुंड क्या करना चाहिए, दूसरों के अंदर शांति का माहौल तैयारी करवाना चाहिए, कोच करना चाहिए दूसरों में शांति की माहौल लाने के लिए। सताव के बीच में भी शांति की माहौल बरताना चाहिए। इसलिए जो मैं गवाही बोल रहा था, उस गवाही में उस फैमिली को बोलने के लिए क्या है, एक ही चीज़ है, हम जिस कलीसिया के साथ आधारित थे वो कलीसिया हमें क्या किया, बहुत सतावों के बीच में भी हमें क्या किया, बढ़ा के रखा। और उनका ग-, गवाही ऐसा है कि उनके जो फैमिली मेंबर्स जो कोई भी थे वो लोग सब कौन थे जानते हो ना, अविश्वासी लोग, पंडित लोग। अगर ये लोग रास्ते पे चल के जाते थे वो लोग उनको अभिशाप देते थे। इतने घिनौनी तरीके से उनको सताव देने पर भी ये लोग यीशु मसीह को छोड़े नहीं। क्यों? एक कलीसिया, एक पवित्र झुंड उनके पीछे बैकअप होकर रहने के कारण वो लोग अपना विश्वास को छोड़े नहीं। ऐसी होनी चाहिए पवित्र लोगों की हिस्सा। पवित्र लोगों को दूसरे पवित्र लोगों को क्या करना चाहिए, बढ़ोतरी देना जरूरी है। अब पहली कुरिन्थिया का किताब उसकी दूसरी वचन को हम लोग पढ़ते हैं, पहली कुरिन्थिया एक का दो। Thank you jesus.
देखो उनको क्या के लिए बुलाया गया? पवित्र के लिए क्या किए गए हैं? बुलाए गए हैं। और उनको क्या बोल के कहा गया है? सेंट्स। किसने हमें बुलाया? परमेश्वर ने हमें बुलाया। भक्त किसने हमें बनाया? परमेश्वर ने हमें बनाया। तो हमारा आउटर अपीयरेंस दिखाता नहीं है कि हम कौन हैं, हमारा इनर अपीयरेंस दिखाता है हमें किसने बुलाया है। हमारा बाहरी जो रूप के लेखा नहीं है किसने हमें बुलाया, हमारा बाहरी फैमिली हिस्ट्री नहीं है हमें किसने बुलाया, हमारा बाहरी जो गुरुत्व नहीं है, हमारा अंदर की जो वाग्दान, हमारे अंदर जो परमेश्वर की वचन मिली है वही हमें क्या करता है? पवित्र के रीति से हमें बुलाता है। इसीलिए हमारा प-, जीवन का प्रभुता परमेश्वर होना जरूरी है। हेलो, हमारा बेसिक लॉर्ड परमेश्वर होना जरूरी है। हमें स्वर्गीय भाग्य के लिए परमेश्वर हमें योग्यदान करके लिए लाए हैं, इसलिए हमें क्या करना चाहिए? हमारा पूरा शरीर, इधर क्या बताया गया उसकी दूसरी वचन में, कुरिन्थी की जो कलीसिया, एक बार हाँ हाँ पवित्र किए गए, पवित्र होने के लिए बुलाए गए हैं। देखा ना क्या करते हैं? प्रार्थना करते हैं। अपने जीवन में क्या करना है? बढ़ोतरी पाना है। परमेश्वर का नाम को बुलाना जरूरी है। हेलो, क्यों हमें परमेश्वर बुलाए हैं? उस बुलाव में हमें पवित्र बन के आगे चलना है। इसलिए परमेश्वर के निकट प्रार्थना और विनती जरूरी है, मस्ट है, रिक्वायरमेंट है। इसीलिए कुरिन्थी के कलीसिया को पौलुस बोल रहे हैं कि तुम क्या करो, पवित्र के नाम से परमेश्वर तुमको बुलाए हैं, इसीलिए पवित्रता की ऑर्डर में तुम चलो, उस ऑर्डर को मत भूलो। तुम्हारा इनर आउटर, इनर अपीयरेंस जैसा है वैसा ही तुम्हारा आउटर अपीयरेंस को भी बनाओ। तुम्हारा हृदय की परिस्थिति कैसी है वैसा ही तुम्हारा शरीर को भी परमेश्वर के लिए प्रस्तुत करवाओ। Dedicated it for the God, परमेश्वर के लिए उत्सर्ग करो। वो चीज को कलीसिया क्या करती है? भक्त के हिसाब से पौलुस बता रहे हैं, SHARE it for God, परमेश्वर के लिए दे दो। परमेश्वर की व्यवस्था, परमेश्वर के वचन को प्रैक्टिस करो, खाली बा-, अंदर नहीं बाहर भी, बाहर की ये शरीर भी प्रैक्टिस दिखाना चाहिए। तू खाना खाता है वो तेरी शरीर की पूरी तरीके से बॉडी में दिखाई देता है, हाँ या ना? ऐसे ही कलीसिया के, के सदस्य आत्मिक तौर पर अंदर आत्मिकता में बढ़ोतरी पाते वक्त शारीरिक रीति से भी बढ़ना चाहिए।
उसके बाद इफिसियों का किताब पहले ही अध्याय पहला वचन। देखा ना, विश्वासियों का नाम फेथफुल वंस। हमें क्या करना चाहिए? विश्वासी फेथफुल बन के रहना चाहिए। कहां पे, कहां के ये लोग हैं? इफिसी के हैं। जिस कलीसिया में हो उस कलीसिया में तुम्हें फेथफुल बनना है। आजकल का ट्रेंड बहुत अच्छा चल रहा है। क्या इस कलीसिया पसंद नहीं आया, इस कलीसिया का pastor जी पसंद नहीं आया, इस कलीसिया का विश्वासी पसंद नहीं आया, दूसरे कलीसिया में भागे। दूसरे कलीसिया के लोग वेट कर रहे हैं कौन आएगा बोलकर। वो परमेश्वर का ट्रेंड है ही नहीं। Be faithful in whichever church you are. तुम एफेसोस के church में पले बड़े हो तो तुम्हें एफेसोस के church में ही रुकना पड़ेगा। अगर नौकरी के वास्ते नहीं तो कुछ किच, कुछ भी चीज के वास्ते तुम्हें कहीं और भी जाना पड़ा, तुम, तुम्हें अपना जो, जो मेन church जहां से तुम आत्मिक तौर से बढ़े उसको तुम्हें भूलना जरूरी नहीं पड़ेगा। You cannot forget. हाँ या ना? तुम ग-, जहां कहीं भी नौकरी पे, नौकरी करने के लिए जाओ, जहां कहीं भी सेटल होने के लिए जाओ, अपने पप्पा मम्मी को छोड़कर दूसरा पप्पा मम्मी को खरीदोगे क्या? बोले नहीं। हाँ, आजकल के जमाने में खरीदारी करने के लिए मिलेंगे, बीवी मिलती है पैसों पे, पप्पा मिलता है पैसों पे, मम्मी भी मिलता है पैसों पे। आजकल का ट्रेंड कलीसिया को ऐसा बना दिया है, पवित्र लोग। और लेके आते हैं एक वचन, कौन सा? तुम मेरे लिए, परमेश्वर के लिए, परमेश्वर को अनुगमन करने के लिए अपना पप्पा मम्मी सबको तूने छोड़ दिया, इसलिए तुझे अनेक पप्पा अनेक मम्मी मिलते हैं। वो वचन को लेके ये मिला देते हैं कि दुनिया के हर कलीसिया के साथ योगदान पाओ, मिलो, सब तेरे हाथ में पप्पा मम्मी। वो कॉन्सेप्ट है ही नहीं। जिस कलीसिया में तू योगदान पाया है, जिस कलीसिया में तू है, जिस कलीसिया तेरे को बढ़ोतरी दी है, उस कलीसिया में तुझे फेथफुल रहना चाहिए, विश्वास योग्य बनना चाहिए। तुम्हारे अंदर वो कैरेक्टर दिखाई देना चाहिए कि तुम परमेश्वर के निकट भरोसेमंद हो, उस कलीसिया का भरोसामंद सदस्य हो, परमेश्वर के निकट तुम भरोसे के साथ जी रहे हो। हो सकता है सौ सौ प्रॉब्लम से कलीसिया के अंदर हो सकती है, pastor के अंदर कुछ भी प्रॉब्लम हो सकती है, विश्वासियों के अंदर कुछ भी डिफेक्ट हो सकता है, वो कुछ रिश्ता है ही नहीं, वो कुछ तुम्हें मायने नहीं रखती। तुम्हें विश्वास योग्य बनना चाहिए। तुम्हारा उस कलीसिया, कलीसिया से भाग जाने से उस समस्या की हल होगी क्या?
ऐसा है तो कुरिन्थियों के कलीसिया में क्या थी? भिन्नता थी। एक पतरस को बड़ा मानता था, एक अपुल्लोस को बड़ा मानता था, एक किसको, एक यीशु को बड़ा मानता था, एक पौलुस को बड़ा मानता था, एक अलग-अलग तरीके से सब अपने अपना को अलग मानते थे। इसी हिस्से के कारण कलीसिया के सदस्य अपने अपने कलीसियाओं को बना के नहीं गए। अपोलोस, अपोलोस मिनिस्ट्री का नाम से एक church, पौलुस मिनिस्ट्री के नाम से एक church बना के नहीं गए। आज के जमाने में तो ऐसे ही बनाएँगे, वो परमेश्वर का ट्रेंड है नहीं। जो कलीसिया में ये लोग थे उसी कलीसिया में ही ये लोग सबको रुक, रोक कर, रख कर, परमेश्वर के वचन देकर इनके अंदर की जो स्प्लिट स्पिरिट है उसको पौलुस ने तोड़ डाला। वो है सेवकाई। ये स्प्लिटिंग कहां पे आता है? किसका काम है स्प्लिट? शैतान का काम है स्प्लिटिंग नेचर। इसीलिए उन चीजों को कलीसिया क्या करना चाहिए? तोड़ना चाहिए। इसीलिए कलीसिया से भागना नहीं, कलीसिया से जुड़ित होकर कुछ ऐसे स्पिरिट को तोड़ने के लिए परमेश्वर के निकट विनती और प्रार्थना करो। यही चीज है एफेसोस के कलीसियाओं को क्या बोला गया है? एफेसोस के कलीसिया, be faithful where you are. तुम एफेसोस के हो तो एफेसोस में फेथफुल रहो। जिस कलीसिया में तुम पले बड़े हो उस कलीसिया को तुमको क्या करना चाहिए? हम्म, कलीसिया के साथ रिश्ता तुम्हें जरूरी है। हो सकता है इसके बाद तुम्हें कहीं और नौकरी लगी, कहीं और चले गए, तो तुम्हारा जो पुरानी कलीसिया है उसको भूलना नहीं। समझ रहे हो? हालेलुया। वो है सिखाने वाली चीज। अपने कलीसिया को छोड़कर किसी दूसरे कलीसिया में अच्छा नहीं है, भागना नहीं। वो परमेश्वर का ट्रेंड नहीं। आजकल का ट्रेंड को परमेश्वर यीशु मसीह के नाम में हम तोड़ रहे हैं। परमेश्वर वो ट्रेंड को जो कलीसिया में पले बड़े हैं उसी कलीसिया में ही क्या करना चाहिए? योग्यदान के हिसाब से चलना जरूरी है। अब रोमा, रोमे, रोमियो के किताब पहली अध्याय उसकी सातवीं वचन, रोमन्स 1:7, कैसे बुलाए गए हैं? प्रेम में, कॉल्ड इन लव। हेलो कलीसिया के लोग, कलीसिया के सदस्य, saints, you are called in love. तुम्हें परमेश्वर प्रेम से बुलाए हैं। कैसे बुलाए हैं?
परमेश्वर के प्यारे हैं। कौन? कलीसिया के सदस्य, कलीसिया के लोग, पवित्र लोग परमेश्वर के क्या हैं? प्यारे हैं, पेट हैं, pet, loved ones. Hello, loved ones अलग होके जाना नहीं, लव्ड वंस मिलजुल कर रहना चाहिए। हेलो, परमेश्वर के निकट केंद्रित होकर रहना चाहिए। परमेश्वर के प्रेम में हमें क्या करना है? बंधे रहना चाहिए। परमेश्वर के साथ एसोसिएटेड होना चाहिए। कलीसियाओं के साथ भी हमें एसोसिएटेड होकर रहना जरूरी है। वो ही है christ तत्व, वही है मसीह का जीवन। जो उनको सताए उनके लिए उसने जान दिया, जो उनको विरोध किए उनके लिए अपना प्राण त्याग किया। वही सेम ट्रेंड हमें भी यूज करना चाहिए। परमेश्वर के प्रेम से, प्रेम के द्वारा बुलाए गए हैं, उस प्रेम में हमें क्या करना चाहिए? टाई अप होकर रहना चाहिए। वो चीज रोमन कलीसिया को परमे पौलुस क्या कर रहा है? याद दिला रहा है, तुम you are called to be in love with God, you are loved by God. तुम परमेश्वर के प्रेमी से बंधे पड़े हो, इसीलिए तुम्हें पवित्र लोग कह के बुलाया गया है। अब रोमन, रोमियो की किताब पंद्रहवां अध्याय पच्चीसवां वचन से पढ़ते हैं तो देख सकते हैं, रोमन्स 15:25। हेलो, पवित्र लोगों को क्या करना चाहिए? सेवा करना चाहिए। मिनिस्टर, मिनिस्टर का काम क्या है? समाज सेवा, प्रजा सेवा। हम पवित्र लोग हैं तो हमें क्या करना चाहिए? समाज की सेवा करना चाहिए। एक बार फिर से पंद्रहवां वचन, पच्चीसवां वचन पढ़ते हैं। हम्म, हाँ, उसके बाद देखा ना, देखा ना, तो मिनिस्टर का काम क्या है? चंदा, चंदा इकट्ठा करना। हेलो, क्या करना है? मिनिस्टर का काम ही क्या है? Related to money. हाँ या ना? हमारे मिनिस्टर्स क्या करते हैं? साल में एक बार बजट बनाते हैं। क्यों?
लो, क्योंकि वो उनका फैमिली है। उस फैमिली को क्या करना चाहिए? हर हिस्साओं को क्या करना चाहिए? बजट करके इन्वेस्टमेंट कितना, कितना प्रॉफिट, कितना मुनाफा, कितना नष्ट, क्या क्या हुआ, क-, सब कुछ के बारे में एक आइडिया रहना चाहिए। वो है मिनिस्टर का काम, हैंडलिंग फिनेंसेस, पैसों की कारोबार। इसलिए पौलुस यहां पे क्या कहता है जानते हैं ना, कहाँ की कलीसिया? मसिदोनी के कलीसिया। वो मसिदोनिया की जो कलीसिया थी वो लोग बहुत दरिद्र दीन गरीब लोग थे, मगर वो लोग क्या करते थे जानते हो ना, अपने दरिद्रता में, अपनी दीनता में भी क्या करते थे, फंडिंग करते थे, पैसा देते थे। कब? अपनी दीनता और दरिद्रता किसको, कहाँ की कलीसिया को दे रहे थे? एक बार पच्चीसवां वचन नहीं समझे नहीं, किसके लिए? यरूशलेम में। अरे यरूशलेम के लोग पूरे धनी लोग हैं, उनको चंदा देने के लिए कहां से पैसा आया? हाँ हालेलुया, यहां पे बोलना है। <laughs> तो जो कलीसिया यरूशलेम की जो कलीसिया थी वो लोग क्या नहीं करते थे, दे नहीं रहे थे। तो कहां से लोगों को सिखाना जा-, सिखा, कहां की लोगों की सिखाव ये लोग को सिखानी चाहिए। मासिडोनिया की इस कलीसिया की लोगों का सीखना, सीखने की परिस्थिति इस कलीसिया को दिखाने के लिए, बताने के लिए, प्रोत्साहन दिलाने के लिए पौलुस क्या कर रहे हैं, मासिडोनिया के कलीसिया के लोगों से हम्म, फाइनेंस इकट्ठा करके, पैसा जुगाड़ के किसको देने के लिए? अपने लिए नहीं, मिनिस्टर करने के लिए, सेवकाई करने के लिए, हेलो, दूसरों को सर्व करने के लिए। खाली प्रार्थना करना ही नहीं, हमारे हाथ में जो भी चीजें आते हैं उसको इक्वली बांटने का कोशिश भी कलीसिया के सदस्य करना चाहिए, भक्त करना चाहिए, सेंट्स करना। इसलिए जो मूसा था, मूसा परमेश्वर के गृह में क्या विश्वास, क्योंकि उसके करोड़ों सोना, करोड़ों चांदी, करोड़ों ब्रॉन्ज, करोड़ों रुपए की कप, करोड़ों रुपए की क्या बोलते हैं च-, चमड़े, करोड़ों रुपयों की लकड़ी, ये सब आने पर भी उसने क्या किया, परमेश्वर के लिए उचित रीति से उसने क्या किया, सब कुछ को क-, अच्छी खरीदारी के हिसाब से उसने क्या किया, ठीक से कर, परमेश्वर के लिए उपयोग किया। इसलिए बाइबल कहता है वो परमेश्वर के गृह में अच्छा भंडारी था।
Managing the money for the glory of God, परमेश्वर के लिए पैसों की क्या करना, महिमा करना, यूज करना। हेलो, इसका अर्थ यह है कि मैसेडोनिया की जो church के कलीसिया थे वो लोग दीन दरिद्र होने पर भी उनका दिल बहुत खुला था, उनका दिल बहुत खुले खुले हिस्से से देने के लिए, अपने बच्चों को खाने के लिए ना देने से भी तो सेवकाई के लिए, नहीं तो दूसरों को सहायता करने के लिए क्या कर हाथ देते थे। मैं एक pastor जी को जानता हूं, वो pastor जी का फैमिली में एक ट्रेंड है, उनके फैमिली में एक रूल है, दो रूल मैं जानता हूं। एक, जब कोई घर में कोई है तो मिलके खाना खाना चाहिए, एक फैमिली मेंबर सब मिलके खाना खाना चाहिए। दूसरा रूल क्या जानते हो ना, हफ्ते में तीन दिन फास्टिंग। हेलो, वो फैमिली का रूल है। तो वो तीन दिन का फास्टिंग काय के लिए जानते हो ना, वो तीन दिन के फा-, फास्टिंग में लोग क्या करते हैं, थ्री, ती, तीन बार फूड खाते हैं ना, तीन बार का एक बिल बनाते हैं लोग। कितना रुपए? सुबह के नाश्ता बीस रुपए, दोपहर का खाना पचास रुपए, रात का खाना पचास रुपए, एक सौ बीस रुपए। अगर चार सदस्य हैं कितना हुआ? Four eighty, four eighty, four eighty है क्या? हाँ, एक सौ बीस रुपए एक व्यक्ति का, चार व्यक्ति हैं, सोचो कितना गया, चार सौ अस्सी, तीन बार का, थ्री टाइम्स, दिन में तीन बार खाएंगे ना, तो कितना हुआ? एक हजार चार सौ चालीस एक दिन का। क्लियर है? माने पंद्रह सौ रुपए एक दिन का, तीन दिन का कितना हुआ? चार हजार पांच सौ। वो चार हजार पांच सौ क्या के, काय के लिए जानते हो ना? परमेश्वर के सेवकाई के लिए। वो उनका फैमिली का रूल है। सैटरडे संडे मन, अ, फ्राइडे सैटरडे संडे तीन दिन फास्टिंग। वो पैसा वो लोग सेवकाई के लिए क्या करेंगे? अलग करेंगे। तो मैंने पूछा क्यों ऐसा कर रहे हो? नहीं, हमारे दर्द में परमेश्वर को देने के लिए, सीखने के लिए इससे और अच्छा कोई अवसर है ही नहीं।
इसलिए मैंने बोलने का मतलब भक्त दूसरों को मिनिस्टर करना चाहिए, सहायता देना चाहिए। इसलिए ना पौलुस क्या करते थे, अपने निसहाय अवस्था में वो काम भी करते थे। काम काहे के लिए करते थे? अपने पेट पूजा के लिए। अपने पेट पूजा के लिए है ही थे, था। उसके साथ वो क्या करता था, कलीसिया को बढ़ाने के लिए, कलीसिया को बनाने के लिए वो क्या करता, अपने तरीके से वो तंबू बना के भी क्या करता, पैसा कमा कर कलीसिया को बनाने की कोशिश। वो तंबू क्यों बनाता था? जिस, जिस, जिसके पास वो तंबू बनाने के लिए गया, उनके, उन घर वालों को परमेश्वर के कलीसिया के सदस्य बनाए। वो है सेवकाई। मिनिस्टरिंग, मिनिस्टर करो, हैंडल करो फाइनेंसेस, वो है किसकी है? पवित्र लोगों की सेवकाई है। अब दूसरी कुरिन्थियां आठ की एक दो, दूसरी कुरिन्थियां आठवां अध्याय एक दो। हम्म, हाँ, वाह, क्या ना, क्या शब्द प्रयोग किया गया है। उनकी क्लेश में उनकी आनंद, उसकी कंगालपन में, कंगालपन में उनकी, वाह क्या प्रयोग है कलीसिया के बारे में, कलीसिया के सदस्यों के बारे में। उनको ऐसा लगा ही नहीं कि वो लोग दरिद्र थे, उनको ऐसा लगा ही नहीं कि उनको वो लोग क्या थे, बहुत दु-, दुखी परिस्थिति में जा रहे हैं। परमेश्वर को देखकर, परमेश्वर को सेवकाई कर कर, दूसरों को, दूसरों की भलाई के लिए वो लोग क्या करते थे, अपने आप को त्यागी। हेलो, अब उसकी चौथी वचन पढ़ते हो, चौथी, चौथी आठ का चार। कब, कैसा, कैसा, कैसा कि इस दान में पवित्र लोगों की सेवा में भागी होने के अनुग्रह के विषय में कितने बार?
कितने बार? बार बार, टू बार, दो बार। हेलो, कब? अपनी कंगालता में, अपने दुखी परिस्थिति में किसको बोल रहे हैं? जो अच्छी तरीके से फिनेंस को हैंडल करने वाले सेवक लोग थे, मिनिस्टर्स लोग थे, उनको बोल रहे, कलीसिया के सदस्य बोल रहे हैं, हमें भी क्या करो, भाग देने के अवसर दो। pastor जी सोच रहे हैं नहीं इनको और मैं बोल नहीं सकता, बोलकर पर, pastor जी एस्केप होते हो रहे थे। अरे कितना मैं उनको पूछूं, कितना मैं उनको और बोलूं, अरे वो लोग ही कंगाली परिस्थिति में है, वो लोग ही दुखी परिस्थिति में, मैं उनको फिर से फिर से मांग कर क्यों उनको सताऊं। तब वो लोग विश्वासी लोग क्या बोल रहे हैं, फिर से हमें बोलिए pastor जी, हमें कहाँ कहाँ इन्वेस्ट करना है बताइए, I am ready to do. बार बार क्या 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 एटीट्यूड है उनका। मन की विचार थोड़ा देखो, उनका मन का खुलासा थोड़ा देखो। दूसरों को उद्धार के रास्ते के लिए, रास्ते में लाने के लिए इनका जो, इनका जो हिस्सा कितना, इत-, कितना श्रेष्ठ है। इसीलिए ना यीशु मसीह का है क्या, जो, अ, विधवा स्त्री मंदिर के, मंदिर के अंदर जाते वक्त उसने क्या किया, बहुत चंद पैसे ही डाले, मगर वो गुरुत्वपूर्ण बना। क्यों? वो खुले दिल से उसने दिया। आज के लोग कैसे देते हैं? अपने समृद्धि में देते हैं। इसलिए मेरे बोलने का मतलब, तेरी दुखी कंगाली दरिद्र परिस्थिति में तू परमेश्वर के लिए दे, तब तेरा विश्वास प्रकट होना चाहिए, तब तेरा प्र-, तब तेरा नामीकरण क्या है, पवित्र लोग, उसका अर्थ बाहर निकल पाएगा। वैसा SHARE द मिनिस्ट्री। अगर तू सुसमाचार नहीं बोल पा रहा है, जो सुसमाचार बोल रहा है उसको पैसा दे, नहीं तो तू जा मार खा। ये नहीं, ये ट्रेंड नहीं हमारे कलीसियाओं की। कोई मार, कोई सुसमाचार बोलकर मार खाएगा, उसके बारे में Facebook में, TWITTER में, सब जगह वो मार खाया, वो मार खाया। अरे ते, तेरा फर्ज, तेरे लिए वो मार खाया है। तू सुसमाचार बोला नहीं, तू मार नहीं खाया, वो तेरे वजह वो मार खाया, तो तेरा फर्ज बनता है तू उनको सहायता कर। Facebook पोस्ट करके भेजना नहीं, वो स्टुपिडिटी है। कल ना परसों मैंने एक, एक, एक ये देखा, एक pastor जी का घर, घर के बारे में दूसरा एक pastor जी पोस्ट बना रहे हैं, बहुत उदास लगा मेरे को। अरे जो पोस्ट बना रहा है वो पोस्ट बनाने के लिए एक महीना में वो कम से कम 300-400 रुपए डालता होगा क्या वो नेट पैक के लिए। अरे वो 300 रुपए वो फैमिली को दे दो यार, क्यों ये Facebook में न्यूज़ निकाल के घूमना? क्या एटीट्यूड है लोगों का? ये कलीसिया को हमें सीखने की जरूरत है क्या? उनकी दरिद्रता में, उनकी दीनता में भी वो लोग क्या करने की हिस्सा, परमेश्वर के सेवकों को सहायता करने की एक हिस्सा उनके जीवन में था। वो उनकी मकसद थी, वो उनका हृदय के अंदर का इच्छा थी। वैसा एक तत्व कलीसिया के सौभाग्य बनकर हमारे अंदर भी आना चाहिए। कलीसिया के पवित्र लोग होने पर हमारे दीनता, दरिद्रता, हमारी ले, हमारे जीवन की कमियों के बीच में भी परमेश्वर के लिए कुछ ना कुछ करके हमारा पवित्रता को बाहर दिखाना चाहिए। हमारा जो पवित्रता जो अंदर में फंसी पड़ी है उसको बाहर निकाल के बोलना चाहिए, मेरी दीन परिस्थिति में भी मेरे परमेश्वर मेरा सहायक मन है। मेरी कल के बारे में मैं सोचता नहीं, मेरे भविष्य के बारे में मैं सोचता हूं, मेरा भविष्य के बारे में सोचने वाला एक परमेश्वर है। जब तक वो परमेश्वर मेरे लिए है, मेरी दीनता, मेरी दरिद्रता, मेरी ना, मेरे जीवन में ना रहने वाली चीजों को भी परमेश्वर क्या कर सकते हैं, बड़ी तरीके से समृद्धि में ला सकते हैं। वैसा किसने सिखाया? कलीसिया के सदस्य pastor जी को सिखा रहे। वो पौलुस कह रहा है, ऐसी एक, ऐसी एक पवित्र व्यक्ति के हिसाब से हमें अपना जीवन को बनाना चाहिए। हम कलीसिया के सदस्य हैं, हमें कलीसिया को परमेश्वर, कलीसिया में हमें नामीकरण करके रखा है। क्या विश्वासी, हमें भक्त और क्या चेले बना कर रखा है। क्यों? ताकि ग-, हमें हमारे अंदर की जो सच्चाई, पवित्रता हमें बाहर निकलना चाहिए। कलीसिया में हमें विश्वास योग्य बनना जरूरी है। हमें कलीसिया के लिए कुछ ना कुछ करना है। कलीसिया के सदस्यों को हमें मिनिस्टर करना जरूरी है। हमारे कलीसिया के सदस्यों को हमें क्या करना चाहिए? कोचिंग देना है, पढ़ाना है, सिखाना है, बढ़ोतरी देना है, वो हमारा फर्ज है। और कलीसिया में जो कोई सेवकाई कर रहा है, जो कोई सुसमाचार बोलने के लिए जा रहा है, जो कोई सतावों में जा रहा है, देखकर हंस के बैठना नहीं, Facebook में पोस्ट LIKE मार के घूमना नहीं, बदले में तेरे हाथ में जो कुछ भी है उनको देके सहायता कर। इसलिए पौलुस कहता है, मेरी सताव के दौरान भी कलीसिया मेरे लिए बहुत परिश्रम कर रही थी, प्रार्थना के द्वारा, विनतियों के द्वारा, सहायक मंद के द्वारा। वैसा एक पवित्र कलीसिया, पवित्र लोग हमें बनना जरूरी है। इसलिए हम आइए हम अपने आंखें को बंद करें, परमेश्वर के सन्निधि में समर्पण करेंगे, बोलेंगे पवित्र लोगों के हिसाब से परमेश्वर हम भी बनेंगे, बदलेंगे, हमारा भी इस विचार को हम बदलेंगे। परमेश्वर के सन्निधि में समर्पण करते हैं। स्वर्गीय पिता परमेश्वर, आज सुबह के समय तेरे वचनों के अनुसार हमने बहुत सारी चीज़ों को हमने देखा, पवित्र लोगों के बहुत प्रकार के चिन्ह के बारे में हमने देखा। परमेश्वर, कलीसिया के अंदर उनकी योगदान, कलीसिया में उनकी सेवकाई, कलीसिया में वो परमेश्वर के लिए क्या फंडिंग करना चाहिए, कैसा वो लोग फंडिंग करना चाहिए, उनकी स्थितियों में भी परमेश्वर के लिए कुछ ना कुछ देने वाली एक तत्व, वो परमेश्वर के लिए पूरी तरीके से परमेश्वर उत्सर्गित रीति से सहायक मन बनने के लिए उस तरीके से कलीसिया के सदस्यों को बनाइए, आत्मिक लोगों को तैयार कीजिए बोलकर प्रार्थना। इस अंतिम काल में परमेश्वर श्रेष्ठ पुरुषों को कलीसिया के अंदर योग्य दान दीजिए, पवित्र और ट्रस्टवर्दी, फेथफुल और परमेश्वर के निकट विश्वास योग्य लोगों के हिसाब से कलीसिया के पवित्र लोगों को तैयार कर बोल के प्रार्थना करता हूँ। आज की वचन कुछ भी परमेश्वर हमारे जीवन में अगर नहीं हुआ है, उन सब चीज़ों को हमारे जीवन में संभव के हिसाब से करने के लिए सहायता दीजिए बोल के प्रार्थना करता हूँ। आदर और महिमा सब कुछ आपके हाथ में हम सौंपते हैं, यीशु मसीह के नाम में मांगते हैं, आमीन।